एक 10 सेंटीमीटर भुजा वाले घन के प्रत्येक फलक में से 4 सेंटीमीटर व्यास वाले अर्धगोलाकार गड्ढा काटा जाता है, ठीक है। देखो साइड कितनी है घन की, 10 है, और उसकी प्रत्येक जो सरफेस है उसमें से हमने एक अर्धगोलाकार गड्ढा काटा इस टाइप से। पहले आपको एक घन बनाना सिखाऊं, सही नहीं बना, दोबारा बनाएंगे हम घन को। और सेकंड वाली सरफेस हम इस टाइप से क्रिएट करेंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा एक घन। अब इसकी हर सरफेस में से हमें एक अर्धगोला निकालना है। तो आपको पहले मैं ये वाली सरफेस दिखा रहा हूँ, ये वाली सरफेस देखना आप, इस साइड वाली, इसमें से मैं एक अर्धगोला निकालूंगा तो वो साइड से कुछ इस टाइप से निकलेगा, इस टाइप से, ठीक है। सिमिलर केस ऊपर से निकालूंगा तो इस टाइप से निकलेगा, सिमिलर केस इस साइड से निकालूंगा तो ऐसे निकलेगा, और इस साइड से निकालूंगा तो कुछ ऐसे निकलेगा। ये चार अर्धगोले मैंने निकाल लिए इसमें से। तो ये बोल रहा है कि जो बचा हुआ पोर्शन है उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा। देखिए बचा हुआ पोर्शन है क्या मेनली, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर मैं घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालता तो मुझे निकलता सिक्स ए स्क्वायर, ठीक है। अब इसमें से क्या कम हुआ है, कम हुआ है अगर मैं इसकी रेडियस are मानूं तो ये वाला पोर्शन बाहर वाला कम हो गया, ठीक है। तो ये इसका एरिया क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, इतने कितने हैं, चार है, चार पाई आर स्क्वायर कम हो गया। बट एक पोर्शन जुड़ गया है कि ये वाला पोर्शन जो एरिया क्रिएट कर रहा है कर्व्ड surface area वाला, वो अंदर की साइड में एक बटकी टाइप का बन गया, ठीक है। बट, बटकी देखी होगी ना आपने, कटोरी, कटोरी बन चुकी है, तो कटोरी के नीचे वाला गोलाकार एरिया है, ठीक है। तो ये एरिया हो जाएगा मेरा कितना, टू पाई आर स्क्वायर. तो ऐसे कितने टू पाई आर स्क्वायर है, एक दो तीन चार, चार, तो आठ पाई आर स्क्वायर ऐड हो जाएगा। ये मेरा नेट टोटल surface area आ जाएगा आपका, ठीक है। आठ पाई आर स्क्वायर में से चार पाई आर स्क्वायर अगर आप घटाओगे तो चार पाई आर स्क्वायर बचेगा। तो फाइनल मुझे क्या निकालना है, six A square plus four pi R square, ठीक है। ए की वैल्यू दे रखी है, आर की वैल्यू दे रखी है, आप सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। ए की वैल्यू Question में कितनी दे रखी है, दस सेंटीमीटर भुजाओं वाला एक घन है, ठीक है। तो मतलब ए की वैल्यू दस है तो ये हो जाएगा छह सौ प्लस चार पाई आर स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार इंटू बाईस बटा सात इंटू आर. आर Question में फोर सेंटीमीटर व्यास दे रखा है तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, दो, दो इंटू दो चार हो गया हमारा, ये ये चार आ गया, ठीक है। यहाँ पे आप इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो ये मुझे मिल जाएगा सोलह और सोलह का डबल बत्तीस, बत्तीस को ग्यारह से मल्टीप्लाई करना है, तीन सौ बीस प्लस बत्तीस, ठीक है, तीन सौ बावन, तीन सौ बावन बट्टा सात है, तीन सौ बावन बट्टा सात है, छह सौ में ऐड करना है, ठीक है। अब आप यहाँ पे एलसीएम लेके भी सॉल्व कर सकते हो और आप यहाँ से डायरेक्ट इसको सॉल्व करके भी ऐड कर सकते हो कि तीन सौ बावन को मैं सात से डिवाइड करूंगा तो कितना आएगा मेरा, ये पोर्शन कितना आएगा, सात पंजे पैंतीस, जीरो पचास, ठीक है, तीन सौ बावन बाईस four into four into four है ना हमारा। अच्छा four into twenty two into four है, सिक्सटीन सिक्सटीन को दो से मल्टीप्लाई किया तो थर्टी टू, थर्टी टू को इलेवन से किया तो हमारा ये आ जाएगा तीन सौ बावन। ठीक है, तीन सौ बावन बटा सात करना है मुझे। ठीक है, तो छः सौ को सात संग बयालीस, ये हो गया मेरा बयालीस सौ प्लस तीन सौ बावन डिवाइड बाय सेवन, ये कितना हो जाएगा मेरा पैंतालीस सौ बावन, पैंतालीस सौ बावन डिवाइड बाय सेवन। ठीक है, अब आप भाग दो, तो अगर आप भाग दोगे तो सात छंग बयालीस, भाग छः बार जाएगा। अब आप ऑप्शन की तरफ देखो, छः से कितने ऑप्शन स्टार्ट हो रहे हैं, एक ही ऑप्शन स्टार्ट हो रहा है। यहीं पे आपको टाइम बचाना है कि अगर आपका एक ही ऑप्शन स्टार्ट हो रहा है तो वही आपका आंसर होगा, आगे आपको डिवाइड नहीं करना है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन छः सौ पचहत्तर से चार बटा सात।